श्याम सिंह नाम है।
जी सर, देवरिया जिला से।
श्याम सिंह कहाँ से आए? देवरिया जिला से। आपको क्या होता है, मेरे पास क्यों आए इतनी दूर, इतना किराया लगा के?
सर दर्द होता है।
सारा दर्द होता है। कब से होता है?
सर 3 साल से।
3 साल के थे तब से। मेरे पास कौन सी बार आया?
सर पहला करा।
पहली बार आया। रोना नहीं है एक तो, और एक ये बताओ, क्या कहते हैं, आपने डॉक्टरों को दिखाया?
सर गांठिया बढ़ा
कहाँ?
बेचू में।
नहीं, BHU में दिखाया, और कहाँ कहाँ दिखाया?
देवरिया में देखा है तो कुछ नहीं बताया।
देवरिया में भी दिखाया, कुछ नहीं बताया। आप रोए ना, रोने से तो समस्या हल नहीं होती ना। अगर रोने से समस्या हल हो तो मैं रोता ही रहूं, ठीक है। खूब रोने से, खूब रोने से, खूब रोने से, संसार को अपना नाम मानने से भगवान मिल जाएंगे। तब उन्हीं के लिए रोना, कभी रोना तो, वरना किसी के लिए रोना ही मत। संसार का नियम है, आएगा भी, जाएगा भी, मरेगा भी, गिरेगा भी, है ना। पात झरनता यो कहे सुन तरवर बन रहा है, अब के बिछड़े कहाँ मिले, कहाँ पड़ेंगे जाए, तरवर पत्ते से कहे सुन पत्ता एक बात, इस घर यही रीति है, एक आवत एक जात। ठीक है ना। तो बेटे रोना नहीं है ना, हमेशा धैर्य रखना, धीरता रखना और धीरज रखना। क्या कभी ऐसे विश्वसनीय स्थान पे गए, किसी धर्म स्थल पे गए दिखाने के लिए?
बहुत बहुत जगह।
बहुत जगह गए, कहाँ कहाँ गए आप?
सर मम्मी पापा लिया जाते थे, इतना मालूम नहीं था।
तो वहां से कुछ लाभ होता था?
नहीं।
नहीं होता था। आज आप जब मेरे पास आए, आपको वही दर्द थे पूरे शरीर में।
जी।
आप चल के देखिए, फिर वापस आइए। मैंने अभी आपका यज्ञ किया है, यज्ञ के बाद आपको दर्द है कि नहीं है? है?
नहीं है।
थोड़ा सा भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
इसका मतलब आप shanidham से ठीक होने वाले हैं।
जी।
सबसे पहले तो इसी बात के लिए तालियां बजा दीजिए। आपके कष्ट खत्म होंगे, आप खुश हो जाइए, ठीक है ना। अब जो बचेगा उसको फिर ऐसे ही हवन करके निकालना है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो डॉक्टरों के पास नहीं था वो आज आपको यहाँ मिला। वो खास है। क्यों खास है? क्योंकि डॉक्टरों को अगले 1000 अरब वर्षों तक ये पता चलने वाला नहीं है कि मनु भैया ने आपके दर्द कहाँ भेज दिए। नहीं समझे? आ गए ना। जो चीज आपको 3 साल से परेशान कर रही है, इसका मतलब आपके घर में दोष टहल रहे हैं, और वो दोष kupitvayu के रूप में है। kupitvayu क्या है जान लीजिए। आपको नजर का लगना, आपको श्राप लगना, आपको देवदोष लगना, आपका जो मातृ पितृ ऋण है वो भार हो जाना उसका, यानी कि आप माता पिता की अवज्ञा करते हो, बार बार अवज्ञा करते हो, माता पिता के सामने बोलते हो, बड़े भाइयों के सामने बोलते हो, दादा दादी के सामने बोलते हो, उनसे विमुख हो जाते हो, और अपने ही लोगों से ईर्ष्या करते हो, यानी कि अपने चाचा ताऊओं से सबसे ईर्ष्या करते हो, अपने घर के लोगों की उन्नति से जलते हो। इस तरह से ये देवदोष लग जाता है। कौन सा दोष लगता है? देवदोष लगता है, ठीक है ना। तब एक दोष है पितृ ऋण, अब वो पितरों का ऋण पितृदोष आपको लगता है। एक दोष है प्रेत दोष। तो पितृ और प्रेत तो तकरीबन एक ही श्रेणी में आते हैं। किस में आते हैं?
एक ही श्रेणी।
हाँ, क्योंकि जो पृथ्वी लोक पर रह जाता है वो चाहे पितृ हो चाहे प्रेत हो, वो प्रेत योनि में ही आता है, वो पितृ होता ही नहीं है कभी। बस आप उसको पितृ मान लेते हैं, क्यों? क्योंकि वो आपके घर का है। अगर वो किसी अन्य में जाके शरीर में लग जाए और वहाँ अपना वर्चस्व दिखाए, वहाँ अपना जलवा दिखाए, तो वो लोग तो उसको प्रेत ही समझेंगे ना, बेशक चाहे वो आपके घर का, और वो प्रत्येक प्रेत किसी के ना किसी के घर का पितृ होता ही है। बोलो जय शनिदेव। तालियां बजा दीजिए भाई इनके लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।